मेरे प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज की कक्षा में आपका स्वागत है और मैं आपको हिंदी विषय में श्री सुमित्रा नंदन पंत का चींटी नामक पाठ पढ़ाने जा रही हूँ। सुमित्रा नंदन पंत छायावादी कवि थे। उन्हें प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है। यह सुमित्रा नंदन पंत जी का चित्र है। छायावाद का समय 1918-20 से 1936-38 तक माना जाता है और उसके जो प्रमुख चार स्तंभ थे, श्रीमती महादेवी वर्मा, श्री सुमित्रा नंदन पंत, श्री जयशंकर प्रसाद और श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, उन चार स्तंभों में सुमित्रा नंदन पंत जी भी एक थे। अब सबसे पहले मैं उनका जीवन परिचय आपको पढ़ाऊंगी। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म बागेश्वर जिले के कौसानी नामक ग्राम में 20 मई 1900 को हुआ था। जन्म के छह घंटे बाद ही इनकी माता का निधन हो गया था, अतः इनका पालन पोषण इनकी दादी माँ ने किया था और इनका नाम गोसाई दत्त रखा गया। पंत जी 1910 में शिक्षा प्राप्त करने गवर्नमेंट हाई स्कूल अल्मोड़ा गए। यहीं उन्होंने अपना नाम गोसाई दत्त से बदलकर सुमित्रा नंदन पंत रख लिया था। और पंत जी 1918 में मझले भाई के साथ काशी गए और जिसे आजकल बनारस भी कहते हैं, वहां पर क्वींस कॉलेज में इन्होंने पढ़ाई आरंभ की। वहां से हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण कर म्योर कॉलेज में पढ़ने के लिए इलाहाबाद आ गए। इलाहाबाद को आजकल प्रयागराज कहते हैं। और महात्मा गांधी के 1921 में असहयोग आंदोलन के समय भारतीयों से अंग्रेजी विद्यालयों, महाविद्यालयों, न्यायालयों एवं सरकारी कार्यालयों का बहिष्कार करने की प्रार्थना की थी। तो उनकी इस प्रार्थना पर पंत जी ने महाविद्यालय छोड़ दिया और घर पर ही हिंदी, संस्कृत, बंगला और अंग्रेजी भाषा साहित्य का यह अध्ययन करने लगे और इलाहाबाद में ही इनकी काव्य चेतना का विकास हुआ। इलाहाबाद या प्रयागराज प्रारंभ से ही साहित्यिक गतिविधियों का केंद्र बिंदु रहा है। उस कुछ वर्षों के बाद पंत जी को घोर आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा और इन्हीं परिस्थितियों में वह मार्क्सवाद की ओर उन्मुख हुए। जैसा कि आपको पता होगा, कार्ल मार्क्स का सिद्धांत मार्क्सवाद कहलाता है, जिसे वैज्ञानिक समाजवाद भी कहते हैं, जिसमें उन्होंने आर्थिक और सामाजिक समानता की बात की है। उत्पादन के साधनों पर सामूहिक स्वामित्व वह चाहते हैं और चाहते हैं कि समाज में वर्ग भेद समाप्त हो जाए। तो उनके इन्हीं सिद्धांतों से पंत जी प्रभावित हुए थे।
कुछ समय पश्चात पंत जी कुंवर सुरेश सिंह के साथ 1931 में काला काकर प्रतापगढ़ गए। यह जिला प्रयागराज से सटा हुआ है और वहां पर गंगा नदी के किनारे कुंवर सुरेश सिंह का महल था। उसी महल में रह करके कुछ समय तक पंत जी ने अपनी काव्य रचनाएं करी और 1938 में प्रगतिशील मासिक पत्रिका रूपाब का संपादन किया। छायावाद के बाद जो काव्य चेतना है उसे प्रगतिशील या प्रगतिवादी काव्य चेतना कहते हैं, जिसमें समाज के शोषित पीड़ित लोगों के प्रति सहानुभूति जताते हुए उनकी आवाज को मुखर किया गया है। और तत्पश्चात पंत जी श्री अरविंद आश्रम की यात्रा से आध्यात्मिक चेतना की ओर प्रवृत्त हो गए। श्री अरविंद आपको पता होगा प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी था सेनानी थे, लेकिन धीरे धीरे उनका झुकाव अध्यात्म की ओर हो गया और उनका दर्शन अरविंद दर्शन के नाम से विख्यात है, जिसमें उन्होंने यह प्रकट किया है कि मनुष्य भौतिक जीवन व्यतीत करते हुए भी अपनी आध्यात्मिक चेतना का विकास कर सकता है और दीन दुखी गरीबों के माध्यम से वह अति मानव और अति मानस की ओर अग्रसर हो सकता है। तो उनके इन विचारों से पंत जी बहुत अधिक प्रभावित हुए थे। फिर 1950 से सत्तावन तक वो आकाशवाणी में सलाहकार भी रहे और उन्नीस सौ अट्ठावन में युगवाणी से वाणी काव्य संग्रहों की जो प्रतिनिधि श्रेष्ठ कविताएं थीं उनका जो संग्रह था वो चिदम्बरा नाम से प्रकाशित हुआ और इसी चिदम्बरा पर उन्हें उन्नीस सौ अड़सठ में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा दिया जाता है और यह भारतीय ज्ञानपीठ न्यास उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में स्थापित किया गया था। तब से प्रतिवर्ष श्रेष्ठ साहित्यिक रचना को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं दी गई हैं उनमें से प्रतिवर्ष किसी एक भाषा के लिए यह ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। पंत जी को 1960 में कला और बूढ़ा चांद काव्य संग्रह के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। पंत जी को 1961 में पद्म भूषण की उपाधि भी प्रदान की गई थी। पंत जी ने लोकायतन नाम के महाकाव्य की भी रचना की थी और जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में हुआ। इस तरह वो जीवन पर्यंत पूरे जीवन साहित्यिक रचना में लगे रहे और उनकी मृत्यु 28 दिसंबर 1977 को हो गई। अब हम पंत जी की रचनाओं पर आते हैं। पंत जी की कृतियां या रचनाएं।
पंत जी की पहली कविता गिरजे का घंटा थी, जो 1917 में प्रकाशित हो गई थी। उसके पश्चात ग्रंथि, उच्छ्वास, वीणा जो छोटे-छोटे प्रगीतों से भरपूर है, पल्लव उनका काव्य संग्रह जो छायावादी समस्त चेतना से भरपूर है। जैसा कि हमने आपको प्रारंभ में ही बताया कि पंत जी छायावादी कवि थे और छायावाद की जो विशेषताएं हैं, स्वानुभूति जैसे मैंने मैं शैली अपनाई, प्रकृति के प्रति प्रेम, पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश, जिज्ञासा, प्रथम रश्मि का आना, रंगणी तूने कैसे पहचाना, कल्पना, विश्व कल्पना सा ऊंचा वह, नारी के प्रति सम्मान, प्रेम, आकर्षण, देवी माँ सहचरी प्राण, देश प्रेम, भारतीय संस्कृति से प्रेम आदि जो छायावाद की विशेषताएं हैं, इन विशेषताओं से इनका पल्लव काव्य संग्रह भरपूर है। फिर मार्क्सवादी विचार दर्शन से प्रभावित होकर के उन्होंने युगांत, युगवाणी और ग्राम्य आदि रचनाएं रची। स्वर्ण धूलि उनकी वैदिक चिंतन के लोक मंगल की भावना से प्रभावित है। सर्वे भवन्तु सुखिना, इस तरह की कल्याणकारी भावनाओं को उन्होंने अपने स्वर्ण धूलि काव्य संग्रह में प्रकट किया है। फिर उत्तरा जो अध्यात्मवाद, व्यापक भारतीय चिंतन से संबद्ध विचारों को प्रकट किया गया है उत्तरा नामक काव्य रचना में। अतिमा उनका काव्य संग्रह है और किरण वीणा आत्मपरक लंबी कविता है। संक्रांति सत्यकाम जो 1977 में प्रकाशित हुई। इस तरह से उनकी संपूर्ण काव्य यात्रा से स्पष्ट है कि भारतीय चिंतन धारा में वो समग्रता की, संपूर्णता की खोज करने वाले कवि थे। वो भौतिक जीवन और आध्यात्मिक जीवन के बीच में समन्वय स्थापित करके विश्व मानव और मानवतावाद जैसे विचारों को अपनी कविता में स्थान देते हैं और भौतिक तथा आध्यात्मिक जगत के सामंजस्य भाव के मूल का केंद्रीय तत्व मुख्य विषय ही समग्र विकास का मूल तत्व है। भारतीय संस्कृति के सूत्र से पंत जी विश्व संस्कृति, विश्व नागरिक अथवा मानवतावाद के आदर्शों को हम सबके सामने लाते रहे हैं और इन्हें अपने काव्य का विषय बनाते रहे हैं। अब हम उनकी भाषा शैली पर आते हैं। पंत जी की भाषा साहित्यिक खड़ी बोली है। पंत जी ने खड़ी बोली को ब्रज भाषा जैसा माधुर्य एवं सरसता प्रदान करने का महत्वपूर्ण कार्य किया है। ब्रज भाषा की मिठास और रसमयता का उन्होंने खड़ी बोली में भरपूर प्रयोग किया है और बांग्ला तथा अंग्रेजी भाषा से भी प्रभावित थे और बांग्ला भाषा की कोमल कांत पदावली का प्रयोग भी उन्होंने अपनी खड़ी बोली में किया है और इसलिए उन्होंने गीतात्मक शैली भी अपनाई है। इस शैली में गेयता का तत्व प्रमुख होता है।
इनकी शैली की मुख्य विशेषताएं हैं सरलता, जो आसानी से समझ में आ जाए, मधुरता, मिठास, चित्रात्मकता, जिस भाव का वर्णन करते हैं वह चित्र की तरह आपकी आंखों के सामने घूमने लगता है, उसमें कोमलता है और गीतात्मकता, उसमें गेयता का गुण भी है। भाव के अनुरूप भाषा का प्रयोग करने में पंत जी सिद्धहस्त थे और यह इनकी प्रगीत शैली को और अधिक प्रभावपूर्ण बना देता है। अगर मैथिली शरण गुप्त ने खड़ी बोली को गरिमा महत्ता प्रदान की तो पंत जी ने उसे एक साहित्यिक भाषा की श्री संपदा से संपन्न कर दिया। इस तरह खड़ी बोली एक समृद्ध साहित्यिक भाषा के रूप में हमारे सामने आ जाती है और खड़ी बोली का लालित्य सौंदर्य भी उन्होंने सबके सामने प्रकट किया। भाषा में वह संस्कृत की शब्द राशि का भी प्रयोग करते हैं, लोक भाषा के प्रति भी उनका आकर्षण है और जैसा कि उनके काव्य में ठौर ठौर, दुलराना आदि शब्दों के प्रयोग से स्पष्ट हो जाता है। और पंत जी का काव्य शिल्प प्रबंध और प्रगीत की मिश्रित काव्य चेतना से विकसित हुआ है। इन्होंने लोकायतन महाकाव्य लिखा जो प्रबंध काव्य का उदाहरण है और इन्होंने जो गीत लिखे, लंबी कविता लिखी, आत्मपरक गीतों की रचना की, तो इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि इन्होंने प्रबंध काव्य शैली और मुक्तक काव्य शैली की प्रगीत और गीत शैली को भी अपने काव्य में अपनाया है। और पंत जी ने नाद सौंदर्य के नूतन प्रयोग करके कविता को निखारा है, उसका सौंदर्य हमारे सामने लाए हैं। हर अक्षर का अपना एक नाद सौंदर्य होता है, उसमें एक ध्वनि होती है, उस ध्वनि की सुंदरता को उभार करके कवि ने रचनाएं की हैं, जैसे बांसों की झुरमुट, संध्या का झुटपुट है, चहक रही चिड़िया टीवी टी टू टू ट ट। अब इस नाद सौंदर्य के माध्यम से जैसे उन्होंने सायकालीन दृश्य हम लोगों के सामने प्रस्तुत कर दिया है, सायकाल का जो झुटपुटा है और उस समय जो चिड़िया चहचहाती हैं उसका वर्णन कवि ने इन नाद सौंदर्य से ध्वनियों के माध्यम से हम लोगों के सामने प्रकट कर दिया है। अब हम उनकी कविता पर आते हैं। सबसे पहले हम उनकी कविता पढ़ेंगे और फिर हम उसका संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्यगत सौंदर्य बताएंगे। चींटी को देखा, प्रश्नवाचक चिन्ह है कि आपने चींटी को देखा। वह सरल विरल काली रेखा, तमके तागे सी जो हिलडुल, चलती लघुपद पल पल मिलजुल। वह है पिपीलिका पाती, देखो ना किस भांति, काम करती वह सतत, कनकन करके चुनती अविरत। गाय चराती, धूप खिलाती, बच्चों की निगरानी करती, लड़ती अरि से तनिक न डरती, दल के दल सेना संवारती, घर आंगन जनपथ बुहारती। चींटी है प्राणी सामाजिक, वह श्रमजीवी, वह सुनागरिक। देखा चींटी को, उसके जी को, भूरे बालों की सी कतरन, छिपा नहीं उसका छोटापन। वह समस्त पृथ्वी पर निर्भय विचरण करती, श्रम में तन्मय वह जीवन की चिनगी अक्षय। वह भी क्या देही है तिल सी, प्राणों की रिलमिल झिलमिल सी। दिन भर में वह मीलों चलती, अथक कार्य से कभी न टलती। अब हम कविता के प्रसंग पर आते हैं। संदर्भ में तो रचना और रचनाकार का नाम लिखा जाता है। प्रसंग में रचनाकार प्रस्तुत पंक्तियों में किन भावों को प्रकट करना चाहता है, एक दो पंक्तियों में उसकी भूमिका बताते हैं। फिर व्याख्या हम करते हैं, विषय वस्तु का भाव विस्तार व उसमें निहित अर्थ का व्यापक संदर्भों में हम वर्णन करते हैं। फिर काव्य सौंदर्य पर आते हैं, जिसमें भाषा, रस, छंद, अलंकार व भाव साम्य को बताते हैं। अब हम इनके प्रथम पद्यांश की व्याख्या पर आते हैं। प्रस्तुत काव्य पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड के चींटी शीर्षक से ली गई हैं और यह पंक्तियां सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा रचित हैं। तो सुमित्रा नंदन पंत जी रचयिता और पाठ का नाम चींटी। तो संदर्भ में हम पाठ का नाम और रचयिता का नाम लिखते हैं। फिर प्रसंग में प्रस्तुत पद्यांश की मुख्य पंक्तियों को, मुख्य बातों को एक दो पंक्तियों के रूप में हम लिखते हैं, बताते हैं। प्रस्तुत काव्यांश में सुमित्रा नंदन पंत जी ने चींटी जैसी लघु प्राणी की निरंतर गतिशीलता का निर्भय होकर विचरण करने, कभी हार न मानने जैसी विशेषताओं का वर्णन किया है। अब हम कविता पढ़ रहे हैं, फिर शब्दार्थ बताएंगे और फिर इसकी व्याख्या करेंगे। चींटी को देखा, प्रश्नवाचक चिन्ह, वह सरल विरल काली रेखा, तमके तागे सी जो हिलडुल, चलती लघुपद पल पल मिलजुल, वह है पिपीलिका पाती, देखो ना किस भांति, काम करती वह सतत, कन कन करके चुनती अविरत। चींटी को देखा। अब कवि यहाँ पर प्रश्न कर रहा है, प्रश्नवाचक शैली है। हम सब लोगों से पूछ रहा है मानो कि आपने चींटी को देखा है, क्योंकि कवि संवेदनशील है, इसलिए उसने चींटी जैसे छोटे जीव की विशेषताओं के ऊपर भी कविता लिख दी है, इसलिए वह हमसे पूछ रहा है कि आप सबने चींटी को देखा है, उसकी विशेषताएं, उसके गुणों के बारे में जाना है, समझा है। वह कैसी है? वह सरल है, सीधी साधी है, विरल है, सघन नहीं है, क्योंकि चींटी पतली सी होती है एकदम, तो इसलिए उसके लिए कवि ने विरल शब्द का प्रयोग किया है। काली रेखा, क्योंकि चींटी का रंग काला होता है और वह एक पंक्ति के समान सीधी होती है, इसलिए चींटी की तुलना कवि ने काली रेखा से की है। आगे वह उसकी और विशेषताओं को बता रहा है, उसके स्वरूप को उद्घाटित कर रहा है। तम के तागे सी, तम मतलब अंधकार और तागे से यहाँ मतलब है धागा, तो जैसे अंधकार का रंग क्या होता है? अंधकार काले रंग का होता है, तो काले रंग के धागे की तरह जब वो चलती है तो ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई छोटा सा जीव या यह धागा या काली रेखा जो है वो हिल-डुल रही है, डगमग डगमग करके आगे बढ़ रही है। चलती लघु पद, वो अपने छोटे छोटे पैरों से, लघु मतलब छोटे, पद मतलब पैरों से, पल पल मतलब प्रतिक्षण, मिलजुल करके, क्योंकि चींटी एक सामाजिक प्राणी है, समूह में रहती है, इसलिए चींटियां मिलजुल कर मतलब साथ साथ वह चलती जाती हैं, आगे बढ़ती जाती हैं। और चींटी सुनागरिक भी हैं, इसलिए वह एक पंक्ति बना करके अनुशासन में चलती हैं। आगे कवि यह बता रहा है, पिपीलिका मतलब चींटी, पाती मतलब पंक्ति, देखो ना, और यहाँ पर पाती के आगे विस्मय बोधक चिन्ह है। इसके द्वारा कवि हम लोगों के नजरों में यह लाना चाहता है कि देखो कितनी छोटा सा जीव है यह, लेकिन फिर भी कितने अनुशासनबद्ध तरीके से मिलजुल करके पंक्ति बना करके यह निरंतर आगे बढ़ती जा रही हैं। किस भांति, किस तरह से, भांति मतलब तरह से, काम करती वह सतत, सतत मतलब निरंतर, वह निरंतर कार्य करती रहती हैं, कभी रुकती नहीं है, आलस्य नहीं करती हैं, परिश्रम से पीछे नहीं हटती हैं। कनकन करके, कनकन मतलब एक एक दाना, कनके मतलब करके, चुनती हैं, वो बटोरती हैं, अविरत मतलब लगातार बिना रुके, सतत सतत निरंतर जो है वह अपने लिए एक एक कण करके दाना चुनती हैं, इकट्ठा करती हैं, संग्रहित करती हैं, जिससे जब उन्हें भोज्य पदार्थ की जरूरत हो तो वह उसका उपयोग कर सके।
अब इसका हम समग्र रूप से एक बार अर्थ बता देते हैं कि कवि कह रहा है कि आप चींटी को देखिए, उसकी विशेषताओं को जानिए। वह सीधी साधी है, सघन नहीं है, काली रेखा के समान है क्योंकि उसका रंग काला होता है और काले रंग के धागे के समान वह हिलती डुलती आगे निरंतर बढ़ती रहती है। उसके छोटे छोटे पैर हैं, लेकिन वो प्रतिक्षण मिलजुल करके समूह बना करके एक अनुशासित नागरिक की भांति आगे बढ़ती जाती है। आप सब लोग इनकी विशेषताओं को समझिए, जानिए और किस तरह से वह निरंतर काम करती रहती है। यह अत्यंत आश्चर्य का विषय है कि इतनी छोटी सी जीव होकर के वह निरंतर कार्य करती रहती है बिना थके और एक एक दाने को लगातार निरंतर चुनती रहती है। काव्यगत सौंदर्य, भाषा साहित्यिक खड़ी बोली, शैली वर्णनात्मक है क्योंकि यहाँ पर चींटी की विशेषताओं का वर्णन किया गया है। गुण ओज है, रसवीर है क्योंकि चींटी की मेहनत का वर्णन यहाँ पर कवि ने किया है। अनुप्रास अलंकार, पिपीलिका पाती में पावर्ण, कन कन में कावर्ण की पुनरावृत्ति होने से अनुप्रास अलंकार है यहाँ पर। और उपमा अलंकार, तमके तागे सी काली रेखा, उपमेय में उपमान की समानता को प्रकट किया गया है और साधर्मवाचक शब्द के द्वारा यहाँ पर तुलना की गई है, इसलिए उपमा अलंकार है। पल पल और कन कन में एक शब्द की पुनरावृत्ति होने के कारण यहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। अब हम चींटी के दूसरे पद्यांश पर आते हैं। संदर्भ वही होगा कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित चींटी नामक पाठ से ली गई हैं और जिसके रचयिता सुमित्रा नंदन पंत जी हैं। प्रसंग प्रस्तुत पद्यांश में चींटियों की कर्मठता का वर्णन किया गया है। गाय चराती, धूप खिलाती, बच्चों की निगरानी करती, लड़ती अरि से तनिक न डरती, दल के दल सेना संवारती, घर आंगन जनपद बुहारती। अब यहाँ पर चींटी के कर्म सौंदर्य को प्रकट किया गया है कि किस तरह से चींटी जो छोटे-छोटे दानों के रूप में अपना भोज्य पदार्थ इकट्ठा करती है, बरसात के मौसम में जब वह भीग जाता है तो बरसात के बाद धूप आने पर वह उनको धूप दिखाती है, उनको सुखाती है। गाय चराती, कहते हैं कि जैसे मनुष्य गाय को पालता है, पोसता है और उसका दूध अपने दैनिक जीवन में प्रयोग करता है, ऐसे चींटी भी कुछ कीटों के रस को पीती हैं तो उन कीटों को ला करके अपने बिल में रखती हैं और उनकी साथ संभाल देखभाल करती हैं। इसीलिए कवि ने यहाँ पर कहा है कि जैसे मनुष्य गायों को चराता है, उनकी देखभाल करता है, वैसे ही चींटी भी जिस कीट का रस पीती है, गाय की तरह उस कीट कीड़े की भी साथ संभाल देखभाल करती हैं, बच्चों की निगरानी करती और चींटी अपने बच्चों की देखभाल भी करती हैं, लड़ती, संघर्ष करती हैं, अरे दुश्मन से तनिक जरा सा भी डरती नहीं है, वह निर्भय है और अपने दुश्मनों के साथ लड़ती हैं, संघर्ष करती हैं और उन्हें पराजित करती हैं। दल के दल, समूह के समूह जो है वो चींटी अपनी सेना को सजाती हैं, तैयार करती हैं, जिससे वह अपने दुश्मनों के ऊपर विजय प्राप्त कर पाए। घर आंगन, और जो उनका घर होता है उसमें जो आंगन होता है, प्रांगण होता है और जनपद जो रास्ते होते हैं उनको बुहारती हैं, साफ करती हैं। चींटी जमीन के अंदर कई मंजिला घर बनाती हैं, तो उसी की ओर कवि यहाँ संकेत कर रहा है कि वह अपने घर को, निवास स्थान को, उसमें जो प्रांगण होता है, उसमें जो रास्ते हैं उनको साफ सुथरा करती हैं। और इस तरह से चींटी सुबह से लेकर के शाम तक दिन रात कर्म में लीन रहती हैं और अपनी कर्मठता का परिचय देती हैं, अपने दुश्मनों से डरती नहीं है और अपना कार्य तन्मयता से करती हैं। अब हम काव्यगत सौंदर्य पर आते हैं। साहित्यिक खड़ी बोली, शैली वर्णनात्मक है, गुण ओज है, रस वीर है। सेना समारती में सा वर्ण की पुनरावृत्ति होने से यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। अब हम इनके तीसरे पद्यांश पर आते हैं। संदर्भ वही होगा, प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्यखंड में संकलित चींटी नामक पाठ से ली गई हैं और जिसके रचयिता सुमित्रा नंदन पंत हैं। प्रसंग प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने चींटी की सामाजिकता तथा क्रियाशीलता को चित्रित किया है। अब हम पढ़ रहे हैं, चींटी है प्राणी सामाजिक, वह श्रमजीवी, वह सुनागरिक। देखा चींटी को, उसके जी को, भूरे बालों की सी कतरन, छिपा नहीं उसका छोटापन, वह समस्त पृथ्वी पर निर्भय विचरण करती, श्रम में तन्मय, वह जीवन की चिनगी अक्षय, वह भी क्या देही है, तिल सी, प्राणों की रिलमिल झिलमिल सी, दिन भर में वह मीलों चलती, अथक कार्य से कभी न टलती। चींटी है प्राणी सामाजिक, क्योंकि चींटी अपना समाज बना करके रहती हैं, समूह में रहती हैं, इसलिए कवि चींटी को सामाजिक प्राणी कह रहा है। वह श्रमजीवी है, वह परिश्रमी है, मेहनती है, इसलिए वह श्रमजीवी कहलाती है। और सुनागरिक है वह, क्योंकि अपने कर्तव्यों का भली भांति पालन करती है, अपने समाज की जो व्यवस्था है उसे बनाती है, उसे भंग नहीं करती है, इसलिए कवि ने उसको सुंदर नागरिक कहा है। फिर प्रश्न कर रहा है कवि, देखा चींटी को? क्या आपने चींटी को देखा है? मतलब उनकी इन विशेषताओं की ओर आपने नजर डाली है, उनसे आप परिचित हो, उसके जी को, उसके हृदय को जाना है, उसके मन में क्या-क्या भाव उठते हैं, वो कितनी मेहनती है, परिश्रमी है और सुंदर विशेषताओं से युक्त है। तो यहाँ पर कवि यह कहना चाहता है। और फिर चींटी कैसी दिखती है उसका वर्णन कवि कर रहा है, क्योंकि चींटी भूरे रंग की भी होती है और काले रंग की भी होती हैं। तो जैसे बालों की कतरन, छोटे-छोटे बाल जो होते हैं, बाल चमकते हैं, भूरे रंग के बाल चमकते भी हैं, और जब उनको काट दिया जाता है, कतर दिया जाता है, तो वो एकदम छोटे-छोटे हो जाते हैं। तो उसी तरह भूरे बालों की तरह ही यह भूरे रंग की चींटी दिखाई देती है और छिपा नहीं है, मतलब किसी से अप्रत्यक्ष नहीं है उसका छोटापन। वो जो लघु प्राणी है, उसका शरीर जो एकदम छोटा है, तो यह उसके शरीर का छोटापन किसी से छिपा नहीं है, अप्रत्यक्ष नहीं है, वो सामने स्पष्ट सबको दिखाई देता है। लेकिन उसके बावजूद वह समस्त पृथ्वी पर, पूरी पृथ्वी पर, धरा पर निर्भय होकर, भय से रहित होकर के विचरण करती है, घूमती रहती है। यहाँ पर चींटी की निर्भयता की विशेषता की ओर कवि ने इंगित किया है। और साथ ही साथ वो श्रम में तन्मय, अपने शरीर से और मन से वह कार्य में निरंतर लगी रहती है, मेहनत करती है। वह जीवन की चिनगी अक्षय, अक्षय मतलब कभी नष्ट ना होने वाली, और चिनगी चिंगारी को कहते हैं। जैसे आग की एक छोटी सी चिंगारी भयंकर आग लगाने में समर्थ होती है, वैसे ही यह छोटी सी चींटी अपनी जिजीविषा से, युयुत्सा से जीवन में बड़े-बड़े कार्य करने के लिए तत्पर रहती है और करके भी दिखा देती है। कहते हैं चींटी अपने वजन से 20 गुना ज्यादा वजन उठा सकती है। तो यहाँ पर कवि चींटी की जिजीविषा और युयुत्सा को प्रकट कर रहा है। उसकी यह जिजीविषा और युयुत्सा कभी समाप्त नहीं होती है, वह निरंतर कर्म करती रहती है, मेहनत करके आगे बढ़ती रहती है। और फिर कवि यहाँ पर कह रहा है कि देही, जो देह को धारण करता है उसे देही कहते हैं। तो उसका शरीर कैसा है? तिल सा। तिल एक दलहन है, तिल काले और सफेद रंग के होते हैं, छोटे छोटे होते हैं, चिकने होते हैं और चमकते हैं। इसलिए चींटी के शरीर की तुलना वह तिल से कर रहा है कि उसका शरीर तिल के समान चमकता है और छोटा है। प्राणों की रिलमिल झिलमिल सी, और रिलमिल चींटियां रेला बना करके, पंक्ति बना करके और मिलजुल करके आगे बढ़ती हैं, इसलिए कवि यहाँ पर रिलमिल शब्द का प्रयोग कर रहा है। और चींटी का काला और भूरा रंग चमकता है, झिलमिलाता है, इसलिए झिलमिल शब्द का कवि ने प्रयोग किया है। तो प्राणों की सजीव मतलब होकर के चींटी एक सजीव प्राणी है, जीवंत है, चेतन है, तो वह अपनी चेतना से साथ साथ मिलजुल करके एक साथ झिलमिलाती हुई, प्रकाश करती हुई दिन भर में वह मीलों चल लेती है, बहुत अधिक सफर तय कर लेती है। उसने कितनी यात्रा की है इसका हिसाब नहीं लगाया जा सकता है। अथक, वह कभी थकती नहीं है और किसी भी काम से ना टलती, पीछे नहीं हटती है। वह हर कार्य को करने के लिए तत्पर रहती है। अब हम काव्यगत सौंदर्य पर आ जाते हैं कि भाषा साहित्यिक खड़ी बोली है, शैली यहाँ मुक्तक है, गुण ओज और प्रसाद है, रसवीर है, अलंकार उपमा अलंकार, भूरे बालों की सी, तिल सी उपमेय में उपमान की समानता को प्रकट किया गया है, इसलिए यहाँ पर उपमा अलंकार है। और अभ्यास प्रश्न हमने आपको दिए हैं कि पंत जी का जन्म और मृत्यु कब हुई थी, ये अति लघुत्तरीय प्रश्न है पहला, और दूसरा पंत जी के बचपन का क्या नाम था, ये दोनों अति लघुत्तरीय प्रश्न है। और तीसरा किसी एक पद्यांश की संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए व काव्यगत सौंदर्य भी लिखिए, ये आपका तीसरा विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है। आशा है आपको यह चींटी पाठ समझ में आ गया होगा और चींटी से संबंधित अन्य जानकारियां भी आप पढ़िएगा तो चींटी की विशेषताओं से आप परिचित होइएगा और चींटी किस तरह से अपने जीवन के माध्यम से मनुष्य को भी शिक्षा दे जाती है इसका वर्णन भी कवि ने यहाँ पर किया है।
नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं डॉक्टर प्रेशी गुप्ता कक्षा 12 की रसायन विज्ञान की कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ। बच्चों, कक्षा 11 की ही भांति कक्षा 12 में भी रसायन विज्ञान की दो पुस्तकें हैं, भाग एक और भाग दो। आज हम रसायन विज्ञान की भाग दो पुस्तक के अध्याय 10 हेलो एल्केन्स तथा हेलो एरीन्स का अध्ययन करेंगे। कक्षा आरंभ करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये व्याख्यान इस अध्याय का पहला व्याख्यान है और हम देखते हैं कि इस व्याख्यान में हम किन-किन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स क्या होते हैं। उसके बाद हम ये जानेंगे कि इनका हमारे दैनिक जीवन में क्या उपयोग है। उसके बाद हम इनका वर्गीकरण पढ़ेंगे कि विभिन्न आधारों पर इन्हें किन-किन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है और व्याख्यान के अंत में हम इनकी नाम पद्धति का अध्ययन करेंगे। तो शुरू करते हैं और जानते हैं कि हेलो एल्केन और हेलो एरीन क्या होते हैं। तो बच्चों, जब एलिफेटिक या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के हाइड्रोजन परमाणु या परमाणुओं को हैलोजन परमाणु या परमाणुओं द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाता है तो हेलो एल्केन या एल्किल हैलाइड और हेलो एरीन या एरिल हैलाइड बनते हैं। तो आप ये बच्चों, आप वैसे पहली कक्षा में पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि आवर्त सारणी के पी ब्लॉक में सत्रहवें वर्ग में पांच तत्व रखे गए हैं। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन। इनमें से एस्टेटीन रेडियो एक्टिव होता है, इसीलिए वो हेलो एल्केन और हेलो एरीन नहीं बनाता है। तो हेलो एल्केन और हेलो एरीन जो हमें मिलेंगे वो हमें इन चार तत्वों से ही मिलेंगे, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन से ही प्राप्त होंगे। हेलो एल्केन और हेलो एरीन में जो एक मुख्य अंतर होता है वो ये होता है बच्चों कि हेलो एल्केन में जो हेलो जिस कार्बन परमाणु वो sp3 संकरित होता, जबकि एरीन में हैलोजन परमाणु जिस कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ होता है वो sp2 संकरित होता है। बच्चों, आप जानते हैं, ये पूर्व की कक्षाओं में आप पढ़ चुके हैं कि बेंजीन रिंग के सभी कार्बन जो हैं वो sp2 संकरित होते हैं। sp3 संकरित कार्बन भी आपको पता होगा कि वो कार्बन जो चार सिग्मा बंधों से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हेलो एल्केन्स के उपयोग क्या हैं। तो ये जो संरचना आपको दिख रही है बच्चों, ये क्लोरैम्फेनिकॉल नामक प्रतिजैविक अर्थात एंटीबायोटिक की है, जिसका उपयोग टाइफाइड ज्वर के उपचार में किया जाता है। और हेलो एल्केन का उपयोग देखते हैं बच्चों, ये संरचना क्लोरोफॉर्म की संरचना है। क्लोरोफॉर्म पुराने समय में शल्य चिकित्साओं में निश्चेतक के रूप में प्रयोग किया जाता था, पर अब ये नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि क्लोरोफॉर्म सूर्य के प्रकाश में वायु की ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके अत्यंत जहरीली गैस बनाता है, जिसे फास्जीन कहते हैं। आइए देखते हैं। और HCl भी बनता है। तो पहली बार जब आप बोतल खोलेंगे तब तो आपको शुद्ध क्लोरोफॉर्म मिलेगी, लेकिन दूसरी बार क्योंकि वायु क्लोरोफॉर्म की बोतल में जा चुकी होगी और वायु में ऑक्सीजन होती है, तो क्लोरोफॉर्म उस वायु के साथ ऑक्सीजन करके ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके जहरीली फॉस्जीन गैस बना लेगी। अतः क्लोरोफॉर्म का प्रयोग अब निश्चेतक के रूप में नहीं किया जाता है। तो अब किनका प्रयोग निश्चेतक के रूप में करते हैं, तो देखते हैं ये जो संरचना है ये हेलोथेन की संरचना है और हेलोथेन भी एक हेलो एल्केन है। तो वर्तमान समय में हेलोथेन का प्रयोग जो है वो निश्चेतक के रूप में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हेलो एरीन्स का क्या उपयोग है। तो बच्चों, ये जो संरचना है ये क्लोरोक्विन नामक औषधि की संरचना है और उस इसका उपयोग मलेरिया रोग के उपचार में किया जाता है। नीचे जो संरचना आपको दिख रही है ये हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की संरचना है बच्चों, और हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन का नाम मुझे लगता है आप सबने आजकल अवश्य सुना होगा। ये जो दवा है ये कोविड नाइन्टीन के उपचार में एक संभावित दवा के रूप में उभर के आई है। हालांकि इस बीमारी का अभी कोई इलाज नहीं है, इसलिए मेरा सुझाव ये है कि आप घर पर रहें और सुरक्षित रहें। आगे बढ़ते हैं, हेलोएरीन का एक और उपयोग देखते हैं। ये यहाँ क्लोरीन परमाणु सीधे सीधे बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ है, तो ये एक हेलोएरीन है। और यहाँ ये जो हेलोएरीन है ये पहला क्लोरीन, क्लोरीन युक्त कीटनाशी था, डीडीटी। इसका नाम कैसे समझेंगे डीडीटी? डाइक्लोरो, डाइफिनाइल, ट्राइक्लोरो और कार्बन क्योंकि दो हैं तो एथेन, ठीक है, तो इसीलिए इसका नाम पड़ा डीडीटी। और इसका ये मूलतः 1973 में बनाया गया था और सॉरी 1873 में बनाया गया था और इसकी, इसके जो कीटनाशी प्रभाव की खोज है वो उन्नीस सौ उनतालीस में पॉल मुलर ने की थी, ठीक है। और उसके लिए उन्हें 1948 में चिकित्सा और शरीर क्रिया विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद डीडीटी का प्रयोग बहुत युद्ध स्तर पे किया गया और इसका जो काफी समय बाद, थोड़े समय बाद इसके बहुत सारे सामने आए, इसीलिए 1973 में संयुक्त राष्ट्र ने इसके प्रयोग पर प्रतिबंध लगा दिया। आगे बढ़ते हैं, ये थायरॉक्सिन हार्मोन है जो प्राकृतिक रूप से हमारे शरीर में पाया जाता है और इसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है, इसीलिए आयोडीन खाने की सलाह दी जाती है। अब बढ़ते हैं हेलोएल्केन और हेलोएरीन के वर्गीकरण पर। तो सबसे पहला जो वर्गीकरण किया गया है बच्चों, वो हेलोजन परमाणु की संख्या के आधार पे किया गया है। यदि हेलोएल्केन और हेलोएरीन में हेलोजन परमाणु की संख्या एक है तो उन्हें क्रमशः मोनोहेलोएल्केन तथा मोनोहेलोएरीन कहते हैं। यदि हेलोजन परमाणुओं की संख्या दो है तो उन्हें डाई हेलोएल्केन और डाई हेलोएरीन कहते हैं। यदि हेलोजन परमाणुओं की संख्या तीन है तो उन्हें ट्राई हेलोएल्केन तथा ट्राई हेलोएरीन कहते हैं। यहाँ मोनोहेलोएल्केन को पुनः दो वर्गों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। तो पहला वर्ग ये है जब हेलोजन परमाणु sp3 संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ हो, और दूसरा वर्ग है जब हेलोजन परमाणु sp2 संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है। तो पहले हम पहले वर्ग का अध्ययन करते हैं जब हमारा हेलोजन परमाणु sp3 संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है, तो ऐसे एल्किल हैलाइड को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला वर्ग है प्राथमिक एल्किल हैलाइड, जहां हमारा एल्किल समूह प्राथमिक कार्बन से जुड़ा हुआ होता है। प्राथमिक कार्बन वो कार्बन होता है जो स्वयं या तो एक भी कार्बन से ना जुड़ा हो या सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हो। आइए हम देखते हैं बच्चों, जैसे यहाँ पे मैंने मेथिल हैलाइड लिखा है, यहाँ पे कोई भी हेलोजन एटम हो सकता है। तो आप देख रहे हैं कि जिस हेलोजन एटम से जिस हमारा हेलोजन परमाणु जिस कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है वो स्वयं एक भी कार्बन परमाणु से नहीं जुड़ा हुआ है, इसीलिए ये प्राथमिक एल्किल हैलाइड है।
यहाँ देखिए, यहाँ पर भी जो हैलोजन परमाणु है वो जिस कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है वो सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये भी एक प्राथमिक एल्किल हैलाइड है। बात करते हैं द्वितीयक एल्किल हैलाइड की, तो द्वितीयक एल्किल हैलाइड वे एल्किल हैलाइड होते हैं जहां का हमारा हैलोजन परमाणु द्वितीयक कार्बन से जुड़ा हुआ होता है और द्वितीयक कार्बन वो कार्बन होते हैं जो स्वयं दो कार्बन से जुड़े हुए होते हैं। बात करते हैं तृतीयक एल्किल हैलाइड की। तृतीयक एल्किल हैलाइड वे एल्किल हैलाइड होते हैं जो तृतीय कार्बन से जुड़े हुए होते हैं और तृतीय कार्बन वो कार्बन है जो स्वयं तीन कार्बन से जुड़ा हुआ होता है। प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक एल्किल हैलाइड को क्रमशः वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि क्या होते हैं एलिलिक हैलाइड। तो बच्चों, जानने से पहले मैं चाहूंगी कि आप ये जानें कि एलिलिक कार्बन क्या होता है। कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का समीपवर्ती, समीपवर्ती शब्द ज्यादा बेटर है, समीपवर्ती sp3 संकरित जो कार्बन होता है उसे हम एलिलिक कार्बन कहते हैं और अगर हम इसे हैलोजन परमाणु जोड़ दें तो उसे एलिलिक हैलाइड कहते हैं। एलिलिक हैलाइड तीन प्रकार के होते हैं, आइए देखते हैं। यदि हमारा एलिलिक कार्बन सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा है तो इन्हें इस प्रकार के एल्किल हैलाइड को हम प्राथमिक एल्किल हैलाइड कहेंगे। यदि हमारा एलिलिक कार्बन स्वयं दो कार्बन से जुड़ा है तो इस प्रकार के एल्किल हैलाइड को हम द्वितीयक एल्किल हैलाइड कहेंगे। और यदि हमारा हैलोजन परमाणु ऐसे एलिलिक कार्बन से जुड़ा है जो स्वयं तीन कार्बन से जुड़ा है, वन, टू और थ्री, तो इसे तृतीयक एलिलिक हैलाइड कहेंगे, तृतीयक एलिलिक हैलाइड कहेंगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या होते हैं बेंजिलिक हैलाइड। तो बच्चों, बेंजिलिक हैलाइड जानने से पहले मैं ये चाहूंगी कि आप जानें कि बेंजिलिक कार्बन क्या होता है। तो बेंजीन रिंग से सीधे सीधे जुड़ा हुआ जो sp3 संकरित कार्बन होता है वो बेंजिलिक कार्बन कहलाता है और उससे यदि हम हैलोजन परमाणु को जोड़ दें तो बेंजिलिक हैलाइड बन जाता है। तो एलिलिक हैलाइड की भांति बेंजिलिक हैलाइड भी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक होते हैं। आगे बढ़ते हैं दूसरे वर्ग की ओर, जिसमें हमारा हैलोजन परमाणु sp2 संकरित कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ होगा। तो इसमें पहला है विनाइलिक हैलाइड। विनाइलिक हैलाइड वे हैलाइड होते हैं जिसमें हमारा हैलोजन परमाणु कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के sp2 संकरित कार्बन से सीधे सीधे जुड़ा हुआ होता है। तो यहाँ देखिए कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के कार्बन से सीधे सीधे हैलोजन परमाणु जुड़ा हुआ है। यहाँ हमने साइक्लोहेक्सीन का स्ट्रक्चर बनाया है और यहाँ पे भी देखिए हैलोजन परमाणु सीधे सीधे इस sp2 संकरित कार्बन से जुड़ा हुआ है। दूसरा है एरिल हैलाइड। यहाँ पे देखिए एरिल हैलाइड आप पहले भी पढ़ चुके हैं। हैलोजन परमाणु जो है वो सीधे सीधे बेंजीन रिंग के कार्बन से जुड़ा हुआ है और आप जानते हैं कि बेंजीन रिंग का जो कार्बन होता है वो सभी कार्बन बेंजीन रिंग के sp2 संकरित कार्बन होते हैं। तो यहाँ तक बच्चों हम लोगों ने हेलोएल्केन और हेलोएरीन का वर्गीकरण पढ़ लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं और हेलोएल्केन्स और हेलोएरीन्स की नाम पद्धति के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए बच्चों, एल्किल हैलाइड का या हेलोएरेन का सामान्य नाम लिखने के लिए हम पहले एल्किल समूह का नाम लिख देते हैं और अंत में हैलाइड जोड़ देते हैं। और आईयूपीएसी नाम जो लिखा जाता है वो हेलो प्रतिस्थापी हाइड्रोकार्बन के रूप में लिखा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जब हम ये नाम लिख रहे हैं तो देखिए बच्चों, ये समूह जो होता है वो एन प्रोपिल समूह कहा जाता है और इससे क्योंकि ब्रोमीन लगा हुआ है तो इसका सामान्य नाम हो जाएगा एन प्रोपिल ब्रोमाइड। यहाँ पर देखिए, और आईयूपीएसी नाम अगर हमें लिखना है तो देखिए पहले वाले कार्बन पर ब्रोमीन लगी हुई है, हेलो प्रतिस्थापी हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन हमारा कौन सा था, प्रोपेन था, तो इसका आईयूपीएसी नाम हो जाएगा वन ब्रोमोप्रोपेन क्योंकि पहले कार्बन पे ब्रोमीन लगी हुई है। ये समूह है, इसे आइसोप्रोपिल समूह कहते हैं और इससे क्लोरीन लगा हुआ है तो इसीलिए इसका नाम हो जाएगा आइसोप्रोपिल क्लोराइड। और क्योंकि अगर इसकी नंबरिंग करें बच्चों वन टू और थ्री, तो दूसरे कार्बन पर क्लोरीन लगा तो इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरो प्रोपेन। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बच्चों, ये जो समूह है ये समूह कहलाता है आइसोब्यूटिल समूह, और इस आइसोब्यूटिल समूह से क्लोरीन लगा हुआ है तो इसका नाम हो जाएगा आइसोब्यूटिल क्लोराइड। और अगर इसका पीएससी नाम लिखें बच्चों तो वन, टू और थ्री, वन पोजीशन पे क्लोरीन लगा है और टू पोजीशन पे मेथिल ग्रुप लगा हुआ है, तो इसका नाम हो जाएगा वन क्लोरो टू मेथिल और प्रोपेन, क्योंकि कार्बन की संख्या तीन है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। इन कंपाउंड्स के नाम बताने से पहले मैं आपको कुछ पोजीशंस बता देती हूँ। One, two, three, four, one, one, two, three, four, five और सिक्स। और सिक्स पोजीशन होती है उसे हम ऑर्थो पोजीशन कहते हैं। थ्री और फाइव पोजीशन होती है वो मेटा पोजीशन कहलाती है, और जो फोर पोजीशन होती है वो पैरा पोजीशन कहलाती है। तो इसका तो सामान्य और आईयूपीएसी दोनों नाम जो है वो ब्रोमोबेंजीन होगा, क्योंकि एरिल हैलाइड का सामान्य और आईयूपीएसी नाम एरिल हैलाइड ही होता है। ठीक है, दूसरी स्ट्रक्चर को हम देखते हैं तो देखिए वन, टू और थ्री, तीसरे तीसरे पोजीशन पे दूसरा ब्रोमीन ग्रुप लग, लगा हुआ है यहाँ पर। तीसरी पोजीशन मेटा पोजीशन होती है तो इसका सामान्य नाम हो जाएगा मेटा डाइब्रोमोबेंजीन, और क्योंकि पहली और तीसरी पोजीशन पे ब्रोमीन लगी है तो आईयूपीएसी नाम हो जाएगा वन थ्री डाइब्रोमो बेंजीन। यहाँ पे बात करते हैं तो बच्चों वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। यहाँ देखिए बच्चों सामान्य नाम, तो ये स्ट्रक्चर पूरा सिमेट्रिकल है और कितने ब्रोमीन लगे हुए हैं, तीन ब्रोमीन लगे हुए हैं, तो इसका नाम हो जाएगा सिम ट्राइब्रोमोबेंजीन। और क्योंकि पहली, तीसरी और पांचवी पोजीशन पे ब्रोमीन ग्रुप लगा हुआ है तो इसका नाम हो जाएगा वन थ्री फाइव ट्राइब्रोमोबेंजीन। आगे बढ़ते हैं तो बच्चों कुछ ग्रुप्स के नाम आपके पुस्तक में बहुधा यूज होते हैं। एन ग्रुप क्या होता है, सेकेंडरी ग्रुप क्या होता है, आइसो क्या होता है, टर्शरी या तृतीयक क्या होता है। यहाँ जो एल्किल ग्रुप है हम उसे समझाएंगे ब्यूटिल ग्रुप की सहायता से। N butyl, secondary butyl, isobutyl और अगर टर्शरी ब्यूटिल यूज किया जाए तो आप उन्हें कैसे समझेंगे, कैसे लिखेंगे। और मैं चाहूंगी आप लोग इस चीज को बहुत अच्छे से देख लें और समझ लें, क्योंकि ये बोर्ड परीक्षा में, प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि इनको कैसे समझते हैं। अगर हम एन ब्यूटिल की बात करें बच्चों तो यदि कार्बन परमाणुओं की सीधी श्रृंखला में अंत वाले कार्बन से कोई क्रियात्मक समूह जुड़ा होता है तो ऐसे एल्किल समूह को एन एल्किल समूह कहते हैं। और क्योंकि यहाँ पे कार्बन हमने चार उपयोग किए हैं तो इसे हम क्या कहेंगे? एन ब्यूटिल समूह कहेंगे। आगे बात करते हैं सेकेंडरी ब्यूटिल की। तो देखिए यहाँ इस ब्यूटेन में दो कार्बन सेकेंडरी कार्बन होते हैं। एक ये वाला कार्बन भी सेकेंडरी है क्योंकि ये भी स्वयं दो कार्बन से जुड़ा है, और ये वाला कार्बन भी सेकेंडरी है क्योंकि ये भी दो कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो इनमें से अगर हम किसी भी कार्बन से जो क्रियात्मक समूह हमें लगाना है, मान लीजिए क्योंकि हम हेलो एल्केन और हेलो एरीन पढ़ा रहे हैं, तो अगर इनसे हम हेलोजन परमाणु को लगा दें तो ये जो हमारा कंपाउंड होगा वो सेकेंडरी ब्यूटिल हैलाइड हो जाएगा। ठीक, अब बात करते हैं आइसो की। आइसो ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट है। आइसोप्रोपिल ग्रुप समझिए बच्चों, C H three bond C H bond C H three. यहाँ देखिए बच्चों, कार्बन की संख्या कितनी है? तीन है, इसीलिए इस ग्रुप को ग्रुप कहते हैं। और इसको आप ऐसे याद करेंगे, इस स्ट्रक्चर को आप ऐसे घुमा दीजिए तो ये Y के स्ट्रक्चर को अगर, अगर आप याद कर लें तो ये जो ग्रुप होता है वो क्या कहलाता है? आइसो प्रोपिल ग्रुप। ठीक है, उसके बाद हम समझते हैं कि आई ब्यूटिल ग्रुप क्या होता है बेटा। तो आइसोब्यूटिल जब आप लिखेंगे बच्चों तो आप आइसोप्रोपिल ग्रुप को नहीं टच करेंगे, ये बिल्कुल ऐसे ही लिख देंगे। और इसके साथ क्योंकि हमें ब्यूटिल लिखना है तो हम एक कार्बन और जोड़ देंगे इसमें, तो ये जो संरचना हो जाएगी वो किसकी हो जाएगी? आइसोब्यूटिल ग्रुप की हो जाएगी, आइसोब्यूटिल ग्रुप की हो जाएगी। आगे बात करते हैं हम टर्शरी ब्यूटिल अगर ग्रुप कहा जाए आपसे लिखने के लिए तो टर्शरी ब्यूटिल होगा, टर्शरी मतलब तृतीय कार्बन इसमें होनी चाहिए बच्चों, ठीक। और ब्यूटिल का मतलब कार्बन की संख्या चार होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ये कार्बन स्वयं तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, वन टू और थ्री। तो जो ये ग्रुप होता है बच्चों, ये टर्शरी ब्यूटिल ग्रुप होता है।
टर्शरी टर्शरी ब्यूटिल ग्रुप होता है। हिंदी में इसको तृतीयक ब्यूटिल ग्रुप भी कहते हैं। तो मैं आशा करती हूँ ये ग्रुप्स आपने अच्छी तरीके से समझ लिए हैं। एन ब्यूटिल में स्ट्रेट चेन होगी, सीधी श्रृंखला। सेकेंडरी ब्यूटिल में जो हमारा क्रियात्मक समूह है वो द्वितीय कार्बन से। आइसोप्रोपिल वाई का स्ट्रक्चर आप याद रखेंगे, ये दो नंबर, ये तीन नंबर और ये चार नंबर। और आइस और आइसोब्यूटिल में आइसो जो प्रोपिल ग्रुप है वो हमारा इंटैक्ट रहेगा, ऐसे ही रहेगा, एक कार्बन हम इसमें और जोड़ देंगे। और टर्शरी ब्यूटिल में हम क्या करेंगे, तृतीय कार्बन से हम अपना क्रियात्मक समूह जोड़ेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बच्चों और ये आपको आना चाहिए। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो ये कॉन्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिन्हें नहीं आता है। तो इसलिए क्योंकि ये आपकी भाग दो पुस्तक का पहला अध्याय है, तो इस अध्याय से ही आप कार्बनिक रसायन को शुरू कर रहे हैं, तो मैंने इसको विस्तार पूर्वक आपको समझा दिया है। ये आगे के अध्यायों में भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि क्या होते हैं जेमिनल और विसिनल हैलाइड। हम ये जो हैं जेमिनल और विसिनल हैलाइड जो हैं, हम इस उदाहरण के द्वारा समझेंगे। ये जो उदाहरण है, अगर समान तरह के हैलोजन परमाणु, देखिए समान होने चाहिए। अगर हम क्लोरीन ले रहे हैं तो क्लोरीन ही लेंगे, ब्रोमीन ले रहे हैं तो ब्रोमीन ही लेंगे, ठीक है। अगर समान तरह के हैलोजन परमाणु एक ही कार्बन से जुड़े हुए हों, ठीक है, आपको यहाँ दिख रहा है समान तरह के हैलोजन परमाणु यदि एक ही कार्बन से जुड़े हुए हों तो इस तरह के हैलाइड को जेमिनल डाई हैलाइड कहते हैं और संक्षिप्त रूप में इसे जेम डाई हैलाइड कहते हैं। क्योंकि हमने मुख्यतः इसका उदाहरण लिया है, इस यौगिक का उदाहरण लिया है और इसमें कार्बन परमाणुओं की संख्या दो है, इसीलिए इसका जो सामान्य नाम लिखते हैं वो एथिलीडीन क्लोराइड लिखते हैं और आईयूपीएसी नाम है क्योंकि देखिए पहले ही कार्बन पर दो क्लोरीन परमाणु लगे हुए हैं, इसलिए आईयूपीएसी जो नाम होगा वो हो जाएगा वन वन डाइक्लोरोएथीन। आगे बढ़ते हैं और इनकी बात करते हैं इनके विसिनल हैलाइड की। तो अगर हमारे समान हैलोजन परमाणु, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है हमें कि हैलोजन परमाणु हमारा समान रहना चाहिए, समान हैलोजन परमाणु समीपवर्ती कार्बन से जुड़ा हुआ है तो उन्हें हम क्या कहेंगे, विसिनल हैलाइड कहेंगे और संक्षिप्त रूप में विस डाई हैलाइड कहेंगे, क्योंकि हैलोजन परमाणुओं की संख्या कितनी है, दो है, ठीक है।
एग्ज़ाम्पल हमने इसका लिया है, तो देखिए इसका नाम क्या हो जाएगा, कार्बन की संख्या दो है तो एथिलीडीन डाइक्लोराइड, ठीक है। और आईयूपीएसी नाम की बात करें तो देखिए पहले और दूसरे कार्बन पर हेलोजन परमाणु लगा हुआ है या क्लोरीन परमाणु लगा हुआ है, तो इसका नाम हो जाएगा वन टू डाइक्लोरोएथेन। ठीक, हम आते हैं बच्चों, ये आपका गृह कार्य है और गृह कार्य में जो पहला प्रश्न है आपका वो ये है कि आपको निम्नलिखित यौगिकों की संरचनाएं करनी है, ठीक है। और दूसरा प्रश्न है आपका कि आपको निम्नलिखित दिए हुए एल्किल हैलाइड को वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री में वर्गीकृत करना है, ठीक है। तो ये आप कर लेंगे कार्बन परमाणुओं की संख्या देखकर। तो अगर आपको मैं थोड़ा सा हिंट दे दूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ जो हेलोजन परमाणु हमारा लगा हुआ है वो देखिए कितने कार्बन से लगा हुआ है, एक ये कार्बन है और एक ये कार्बन है, दो कार्बन से लगा हुआ है। तो आप विचार कीजिएगा कि ये कौन सा हैलाइड है। यहाँ पे जो हेलोजन लगा है ये देखिए, यहाँ स्वयं दो कार्बन से लगा हुआ है, तो आप उत्तर में लिखेंगे ये कौन सा हैलाइड है। यहाँ हमारा हेलोजन परमाणु जिस कार्बन से लगा हुआ है वो स्वयं कितने कार्बन से लगा हुआ है, एक कार्बन से लगा हुआ है। और यहाँ जो हमारा हेलोजन परमाणु है वो जिस कार्बन से लगा है वो स्वयं तीन कार्बन से लगा हुआ है, ठीक है। तो ये किस तरह के एल्किल हैलाइड में वर्गीकृत करेंगे इन्हें, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री में, ये आप घर पर करेंगे। जो आज हमने सीखा है कि हेलो एल्केन क्या होते हैं, हेलो एरीन क्या होते हैं और उनका हमारे दैनिक जीवन में क्या उपयोग है। उसके बाद हमने इनका वर्गीकरण सीखा कि क्या होते हैं प्राथमिक हैलाइड, क्या होते हैं द्वितीयक, क्या होते हैं तृतीयक हैलाइड, क्या होते हैं एलाइलिक हैलाइड, विनाइलिक हैलाइड और बेंजाइलिक हैलाइड। उसके बाद इनकी संरचनाएं सीखी, इनकी नाम पद्धति सीखी, ठीक है। तो आप इनका जो अभ्यास है वो आपकी जो पुस्तक है रसायन विज्ञान भाग दो से उससे करेंगे। और दूसरी बात, ये जो संरचनाएं आप हैं, ये संरचनाएं भी आपका गृह कार्य है, ये भी आप करेंगे। उसके बाद अगले व्याख्यान में हम इनको बनाने की विधियों का अध्ययन करेंगे। तो जो आपकी पुस्तक है रसायन विज्ञान भाग दो, आप उससे अच्छी तरीके से उसको पढ़िए, जिससे अगला व्याख्यान आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। आशा करती हूँ आज जो मैंने पढ़ाया है वो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।